Hello Friends, Namaste, Welcome to my Channel, Kalpana Food Channel Friends, आईए, आपका सवागत है तो Friends, चलिए आज मैं लाई हूँ, बहुत ही मीठा, बहुत ही डिलिजियस जो कि सब को पसंद आती है, सबई और बहुत ही जटपट बन जाती है जब भी Friends, रात में कुछ मीठा खाने का मन हो चाहे कभी भी मिठा खाने का मन हो तो यह जटपड बनाए और जटपड खाए क्योंकि यह बहुत ही जल्दी बनती है तो friends चलिए स्टार्ट करते हैं यह सबई बनाना देखिए कितने सुन्दर लग रही है और बहुत ही टेस्टी भी बनता है यह और चलिए friends देखते हैं कैसे बनाते हैं इसे उससे पहले अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करना ना भूले मेरे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए इस बिल आइकन को दबना ना भूले और मुझे लाइक कमेंट और शेयर करना ना भूले तो चलिए friends बनता करते हैं यह सब्सक्राइब बनाना सेम्या जिसके लिए मैं ली हूँ यह अधा बॉल है यह मेरा सेम्या जो मैं अच्छा से कढ़ाई में फ्राइ कर ली हूँ तेल के साथ और यह जो मैं ली हूँ शुगर है उसके बाद में थोड़े से ड्राइफ फ्रूट्स ली हूँ जो किस्मिस ली हूँ मैं काजू है थोड़ा सा पिस्ता है और बादाम है और दो यह हरी इलाइची मैं ली हूँ तो चलिए फ्रेंस फटाफट स्टार्ट करते हैं बिना टाइम बेस्ट किये सबसे पहले मैं दूद को उबालने के लिए चड़ा दूँगी देखिए गैस का फ्लेम अन कर दियूं मैं दूद को पहले बॉल कर लेती हूँ यह देखिए दूद में अच्छे से बॉल आ रहा है अब मैं थोड़ा गैस का फ्लेम कम कर देती हूँ उसके बाद मैं इसमें यह सेवे को अड़ कर दूँगी अब इसे चलाती हूँ मैं अच्छे से बॉल आ रहा है इसमें फोगल से का फ्लेम कम कर देती हूँ फिर से और यह जल्दी पक जाता है तो इसमें मैं ड्राइफूट्स भी अभी ही एड़ कर दूँगी यह देखिए सारे ड्राइफूट्स को मैं इसमें डाल देती हूँ हरी इलाइची को भी मैं इसमें डाल दी हूँ थोड़ा एसे पकने देते हैं अच्छे इसे पकने देते हैं अब मैं इसमें चीनी को अड़ करूंगे आब मैं आब टके बने यहां आब मेदैंюсь आब झाली त Parlament कर दो कर दूंगी मैं अच्छे से मिल्ट हो गई है अब इसे एक सर्विंग बॉल में सर्व करूंगे अब गयस का फ्ले में बंद करती हूं और इसे नीचे उतार लेते हूं देखिए यह मैं नीचे उतार ली हूं अब इसे में एक बॉल में निकाल लेती हूं अब मैं इसका थोड़ा सा डेकोरेशन करूंगे डेकोरेशन के लिए मैं यह पिस्ता लगा रही हूं और थोड़ा सा काजू डानूंगे थोड़ा से यह बादाम और थोड़ा से यह किश्मेश और फ्रेंट्स यह मैं थोड़ा साइए यह जो तुलसी का पत्ता आता है तुलसी के पत्तों को मैं इसमें बीच में रखोंगे तो देखिए फ्रेंट्स कितने सुंदर लग रही है मेरे सवई और बनकरे बिल्कुल भी रेड़ी है जब भी मीठा खाने का मनों जट पट बनाए और जट पट खाए तो और भी मेरे लेटेस वीडियो के लिए मेरे साथ बने रहे हैं तब तक के लिए बाबाई झाल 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 झाल